हेलो दोस्तों, discrete mathematics के लेक्चर फोर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं construction of truth table. हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे और समझेंगे truth table कैसे बनाएं, कैसे कंस्ट्रक्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन और इसका हमें क्या करना है, truth table बनानी है। तो देखते हैं कि इसकी truth table कैसे बनेगी। सबसे पहले ये देखेंगे कि हमें किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। ठीक, सबसे पहले तो इसमें हम क्या देख पा रहे हैं कि दो स्टेटमेंट है, एक है P, एक है Q। ठीक है, और उसके बाद P का क्या लेना है, निगेशन। तो हमें एक ये भी रो चाहिए, ठीक, ये भी कॉलम चाहिए हमें, तो ये हो जाएगा निगेशन P। उसके बाद हमें क्या चाहिए, निगेशन P और Q। ठीक, ये और का सिंबल है डिसजंक्शन का। तो जब इस क्वेश्चन का जब हम truth table बनाएंगे तो ये ये कॉलम्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो आप कंस्ट्रक्ट करते हैं, ये कॉलम बना लेते हैं, देखते हैं। तो ये हमने जो है कॉलम बना लिया, ठीक, P Q negation P और निगेशन P और Q। ठीक है, अब क्या-क्या पॉसिबल वैल्यूज़ हैं वो देख लेते हैं। ठीक, तो मैंने एक ट्रिक बताई थी कि दो हैं तो कुछ कॉम्बिनेशन ऐसा ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स और इधर का अल्टरनेट ले लेंगे ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। ठीक, अब देखो सारी पॉसिबिलिटी कवर हो गई है। अब ये क्या कह रहा है ये कॉलम, इसमें हमें लिखना है निगेशन P। तो P का जितना भी है, जो भी है P, उसका जो क्या कर देंगे निगेशन, ट्रू है तो फॉल्स हो जाएगा और इधर फॉल्स है तो हमारा क्या हो जाएगा ट्रू। ठीक, अब इसने कहा है कि और करना है निगेशन P का और निगेशन Q का, तो हमें पता है और में अगर दोनों फॉल्स हुआ तभी फॉल्स होगा। ठीक, कोई एक भी ट्रू होता है तो ट्रू हो जाएगा। अब देखो निगेशन P ये है और दिस, तो अगर इसमें एक ट्रू है तो ये ट्रू हो जाएगा ऑटोमेटिकली, दोनों फॉल्स है तभी फॉल्स होगा वरना ट्रू होगा। इसमें दोनों ही ट्रू है, इसमें एक ट्रू है, तो ये हमारा जो truth table है इसके लिए बना लिया हमने। ठीक, तो सबसे पहले इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है ये पहचानना कि किस किस कॉलम की हमें ज़रूरत पड़ेगी करते हुए, और सिंपली बड़े सिंपली ही हम ये चीज़ कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक और सिंपल सा क्वेश्चन देखते हैं, फिर धीरे धीरे कॉम्प्लिकेट करते रहेंगे क्वेश्चन को, सारे टाइप्स के कवर अप करेंगे, कोशिश करेंगे। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा। सबसे पहले चेक करते हैं कितने स्टेटमेंट है। सिर्फ P दिख रहा है तो एक स्टेटमेंट हुआ। कितना स्टेटमेंट है इसमें? आ, एक स्टेटमेंट हुआ। ठीक, एक स्टेटमेंट या कह लो एक प्रपोजिशन हो गया, ठीक, ये भी कह सकते हैं, ज़्यादा बेटर है, प्रपोजिशन ज़्यादा यूज़ होता है discrete mathematics में। तो एक प्रपोजिशन है, क्या क्या की ज़रूरत है, कितने कॉलम की ज़रूरत है। सबसे पहले तो P चाहिए चाहिए, ठीक, और निगेशन P भी चाहिए हमें। उसके बाद हमें चाहिए P और, ये और का साइन है, ठीक, P और निगेशन P, ठीक। अगर दिक्कत है समझने में और और एंड को, तो ये हमारा एंड है, तो एंड में होता है एन, ठीक, और उससे ये बन जाएगा। तो ये समझ सकते हैं कि ये एंड का है, और जो दूसरा हो गया ये वाला, ये किसका हो जाएगा, ये सिंबल और का हो जाएगा। अब इसका कंस्ट्रक्ट करते हैं, कॉलम कंस्ट्रक्ट करते हैं, ये तीन हमें चाहिए, कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि इसकी वैल्यूज़ क्या आने वाली है। तो ये कॉलम हमने जो है कंस्ट्रक्ट कर लिया। अब एक ही स्टेटमेंट है, वो या तो ट्रू होगा या फॉल्स होगा, यही पॉसिबिलिटीज़ हो जाएंगी। जब इसका निगेशन लिखेंगे तो ट्रू का हो जाएगा फॉल्स, फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, ठीक। अब एंड करना है P and negation P का। हमें पता है कि एंड में क्या होता है, अगर दोनों ट्रू है तभी ट्रू होगा, वरना फॉल्स हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर एक फॉल्स हो गया है तो इसलिए हमारा फॉल्स हो जाएगा, इसमें भी एक फॉल्स है तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ये भी हमारा फॉल्स हो जाएगा। तो ये भी truth table जो है कंस्ट्रक्ट हमने कर ली इसकी। तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले टाइप के क्वेश्चन की तरफ। बेसिकली टाइप ना बोल के कह सकते हैं वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे तरीके से कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं घुमा घुमा के, तो उसको टाइप नहीं कर सकते। दूसरा तरीका देख सकते हैं, क्योंकि जितना करेंगे उतना ही समझ में आएगा ये पार्ट, ये क्वेश्चन, क्योंकि बहुत अलग अलग तरीके से कंस्ट्रक्ट किया जा सकता है इस चीज़ को। तो अगला पार्ट देखते हैं हम लोग। तो अगला क्वेश्चन है ये, देखते हैं कितने स्टेटमेंट है या कितने प्रपोजिशन है। एक पी पी दिख रहा है, एक क्यू दिख रहा है, तो किसने कितने स्टेटमेंट हुए हमारे पास, दो स्टेटमेंट हो गए या कह लो दो प्रपोजिशन हो गए, ठीक। क्या क्या चीज़ें छोटे छोटे में ब्रेक करो। सबसे पहले तो ये पूरे का निगेशन करना है, तो पहले इसको बोली जाओ, पहले इसको तो बना लेते हैं। इसका क्या हो जाएगा, सबसे पहले तुम्हें एक पी चाहिए, ठीक है, फिर एंड करना है किसके साथ, निगेशन क्यू के साथ। अब निगेशन क्यू के साथ करना है तो उससे पहले तुम्हारे पास क्यू होना चाहिए, तो क्यू लिख दिया, फिर निगेशन क्यू चाहिए हमें। उसके बाद हमें क्या करना है, इन दोनों का एंड करना है, तो पी एंड निगेशन क्यू करना है, एक की हो जाएगा, ठीक है। अब जो अगला पार्ट आएगा वो होगा निगेशन किसका, पी एंड निगेशन क्यू का, ठीक। तो ये हमारे जो है पांच कॉलम इसमें बनेंगे और पांचवा ही हमारा ये पार्ट आएगा जिसकी ट्रुथ वैल्यू हमें लिखनी है। तो अब देखते हैं, इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, पांच कॉलम को कंस्ट्रक्ट करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। तो ये रहे हमारे पांच कॉलम, क्योंकि दो ही स्टेटमेंट है तो कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन बनेगा, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स ट्रिक लिख दी, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, ठीक है। अभी देखेंगे तीन वाला, एक वाला देख चुके हैं, दो वाला देख चुके हैं, तीन वाला देख चुके हैं, तो ट्रिक समझ में आई जाएगी, ठीक है। ये छोटी सी बस ट्रिक है। अब इसको ध्यान से देखो कि ये सारी पॉसिबिलिटीज़ हमारी कवर हो गई। अब हमें क्यू का लिखना है क्या, निगेशन। तो ट्रू का हो जाएगा फॉल्स, फॉल्स का ट्रू, इस ट्रू का हो जाएगा फॉल्स और इस फॉल्स का हो जाएगा ट्रू। तो जब यहाँ पर हमारे पास क्या है, पी एंड करना है निगेशन क्यू के साथ। हमें पता है एंड में अगर दोनों ट्रू होगा तभी ट्रू होगा। ट्रू और ये एंड एफ तो हमारा हो जाएगा एफ, ट्रू एंड ट्रू हो जाएगा हमारा ट्रू, फॉल्स एंड फॉल्स हो जाएगा हमारा फॉल्स, फॉल्स एंड ट्रू हो जाएगा हमारा फॉल्स, ठीक है। तो ये कवर हो गया, इसको ध्यान नहीं देना है, बस इसको और इस कॉलम को अब देखना है। अब इसके बाद क्या कह रहा है कि ये जो आया इसका क्या करना है, हमें निगेशन करना है। तो फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, ट्रू का हो जाएगा हमारे पास फॉल्स, फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, फॉल्स का हो जाएगा ट्रू। तो ये सिंपली हमने कंस्ट्रक्ट कर लिया, बहुत सिंपल तरीका है ये ट्रिक। सबसे आसान क्वेश्चंस होते हैं truth table construct करना। तो ये हमारे पार्ट क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा बड़ा लेते हैं, तीन नंबर के लेते हैं, तीन स्टेटमेंट वाले लेते हैं, देखते हैं क्या होता है उसको। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास ये रहा, देखते हैं कितने स्टेटमेंट है, पी, क्यू और आर, ठीक। तो हमारे पास कितने स्टेटमेंट हो गए इस क्वेश्चन में, तीन स्टेटमेंट हो गए, ठीक। क्या क्या चाहिए हमें, कॉलम एक पी चाहिए, क्यू चाहिए और आर, ये तीन तो हमें चाहिए। फिर हमें छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करते हैं, पी और क्यू को चाहिए, पी और क्यू वाले कॉलम को चाहिए, पी और आर के कॉलम को, ठीक। एक पी और क्यू हो गया, एक पी और आर हो गया। अब एक कॉलम हमें चाहिए पी और क्यू एंड पी और आर के कॉलम में। तो हमारे पास ये टोटल कितने हो गए, छः कॉलम बनेंगे इसमें। तो उस छः कॉलम को हम लोग जो है कंस्ट्रक्ट करके देखते हैं, उसके बाद उसकी ट्रुथ वैल्यू हम लोग देखते हैं इस फाइनल वाले की क्या होगी, ठीक है। तो कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो ये कॉलम्स हमने बना लिए, ठीक है, छः कॉलम्स बन गए। अब यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है, ठीक है। तो वो ट्रिक हमारी क्या हो जाएगी, true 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 true, false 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 और फॉल्स, ठीक है। जब सिंगल वाला होता था तो हम अल्टरनेट लेते थे, true false true false true false. जब दो हुए तो दूसरे वाले को जो है हम लोग दो बार ट्रू, दो बार फॉल्स, ठीक। अब जो इससे ऊपर वाला आएगा उसको कहेंगे चार बार ट्रू, चार बार फॉल्स, तो ऐसे ही बढ़ाते रहेंगे, एट बार ट्रू, एट बार फॉल्स। जब एक और बढ़ेगा हमारे पास चार होंगे, ठीक है। तो अब इसको देख लेते हैं, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स आएगा, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, और ये आर का हो जाएगा alternate true false true false true false true false. अब चेक करके चाहे देख लो, इतने ही कॉम्बिनेशन बनेंगे, इससे अलावा कुछ नहीं बनने वाला है। अब हम लोग इस कॉलम की तरफ देखते हैं P और Q। हमें पता है और का मतलब है कि दोनों में से अगर एक ट्रू हो गया तो ट्रू होगा, दोनों ही फॉल्स होंगे तभी फॉल्स आएगा। तो P और Q की तरफ देखते हैं तो ये हो जाएगा ट्रू ट्रू, और ये हो जाएगा ट्रू फॉल्स का हो जाएगा हमारे पास true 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 false, और ये कॉलम हमारा हो जाएगा फॉल्स। अब P और R को देखते हैं, ठीक, ये हो जाएगा ट्रू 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 ट्रू, ठीक, ट्रू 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 और ये ट्रू। इधर भी ये फॉल्स ट्रू का ट्रू हो जाएगा, फॉल्स फॉल्स का false, false true true, false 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 हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, अब जो ये दोनों कॉलम आए हैं P और Q और P और R का जो कॉलम है उनको क्या करना है, एंड के साथ करना है। हमें पता है एंड में ट्रू तभी आएगा जब दोनों ट्रू होंगे, वरना वो स्टेटमेंट हमारी फॉल्स हो जाएगी। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि इतने सारे दोनों में ही ट्रू हैं, तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ट्रू हो जाएंगे यहाँ तक। अब ट्रू फॉल्स एंड के साथ है तो हमारा यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि अगर दोनों ट्रू है तभी ट्रू होता है एंड में। ये पहले की वीडियोस में हम देख चुके हैं। अब फॉल्स ट्रू की तरफ आते हैं तो फॉल्स ट्रू में ये फॉल्स हो जाएगा, ये दोनों ही फॉल्स हैं तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो ये हमारा जो है इसका truth table हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर ली है, ठीक है। तो ये हमारा ये भी पार्ट पूरा होता है। तो आज का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको truth table कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं समझ आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं वीडियोस लेक्चर से रिलेटेड या फिर कोई क्वेश्चन है जो नहीं हो पा रहा है तो आप हमारे Facebook और Instagram अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।